हाई इव्रिवान के से हैं आप सब आई होपो आप खुश होंगे अवा की सस्थ होंगे और मश्थ होंगे आ थैंक tren the टम स्रीज ᡇयक करने के लिए कमेंट्स करने के लिए और साथ क्रीडिंक आई हो यह यह रिडिनग है 30 ग कार्ड इक क्या poss हो इसमें से आपको कौन सी opportunities, कौन सी blessings, केरियर वाइज, और relationship, जो भी निकलेगा, मैं यहाँ पर बताऊंगी, टोटली November मन्त में, आप केसी energies में यहाँ पर रहने वाले हो, ओके, जो कुछ निकलेगा reading में, वो हो आपको मैं बताऊंगी, और बिल्कुल यहाँ पर general reading है, तो हो सकता है, आप से resonate हो, हो या ना हो, लेकिन प्लीज आप अपनी situation से, यहाँ पर message को लेने की कोशिश करना है, यहाँ पर, ओके, एक पाईल आपने चूज किया है, नहीं कर पारे हो, तो आप दूसरी भी पाईल आप देख सकते हो, पूरी reading आप देख सकते हो, जो message आपकी situation से resonate होते हैं, वो message आपके लिए होंगे, otherwise और किसी और के लिए होंगे, और यह, इसका में time अपना description box में mention कर दूँँगी, वहाँ से आप देख लिजेगा, जिसे भी person डिंग चाहिए, मैं अपना whatsapp number भी description box से mention कर रखा है, वहाँ से आप देख लिजेगा, और मैं यहाँ पर आपको pile शो कर देती हूँ, यह है pile number one, new vision, pile number one, new vision, okay, and pile number two है, traveling, pile number two, traveling, okay, तो इसमें से I hope आभी तक आपने एक pile चूज कर ली होगी, नहीं कर पा रहे हो, तो वीडियो को pause करो, आराम से select करो यहाँ पर, और एक confusion बिल्कुल भी अपने अंदर नहीं रखना, नहीं कर पा रहे हो, तो पुरी reading आप देख सकते हो, तो मैं यहाँ पर reading इस्टार्ट करती हूँ, pile number one, new vision से कि November मन्थ आपके लिए केसा रहने वाला है, क्या energies आपकी तरफ universe भेश रहा है, आपर, ओके, हाई pile number one, तो जिसने भी यह new vision का card चूज किया है, उसके reading मैं यहाँ पर start कर रही हूँ, और pile number one, please video को like, comment, subscribe जरूर करना, और जिसे भी person rating चाहिए, मैं अपना whatsapp number भी, description box में mention कर रहा है, वहाँ से आप देख सकते हो, और यह number one month, आपके लिए हैं ना, बहुत सारी, एक, सबसे पहले तो आप एक new energy में रहोगे, हर चीज एक new new, आप अपने अंदर देखोगे यहाँ पर, क्योंकि आपने हैं ना, एक, आपके अंदर जो burden था, burden आप मतलब एक किते हैं हैं, कि जब हम किसी चीज को समझ नहीं पाते हैं, या कर नहीं पाते हैं, एक, शायद आपकी energy, मुझे ऐसा लग रहा था कि, किसी low, एक low उसमें जा रही थी, ठीके, एक, जब हम किसी काम को करते भी हैं, तो बहुत अपने आपको थकावा सा महसूस करते हैं, और बहुत ज़ादा हम low energy में रहते हैं, ठीके, तो एक time period होता है, सबका अपना अपना, ठीके, तो वो ज़ो एक time period होता है, वो complete होने वाला है, जितना भी आपने hard work किया है, जितनी भी आपने महनत करी है, एक बहुत चाह आप ठके हो, चाह आप काम करने के लिए लायक हो, या नहीं हो, किस situation में हो, केसे भी हो, लेकिन वो केते हैं, आपने hard work करना नहीं छोड़ा, आपने एक वो जो केते हैं, अपने उपर विश्वास करना नहीं छोड़ा, कि हाँ, मुझे केसे भी करके बढ़ना है आगे, चलना है आगे, तो वो एक जो आपके अंदर determination था, बस उसी के बदोलत, आप यहां तक पहुचे हो, पाइल नंबर वन, जो यह नवंबर मन्त रहेगा ना, आपका, आप इस मन्त में, आप अपने आपको देखोगे, बहुत high vibration में आप रहने वाले हो, और में जहे ऐसा लग रहा है, फुल मून, आपकी, जब जब फुल मून होगा ना, यह नवंबर मन्त में, आप फुल मून जब होगा, उस energies में आप देखोगे, आप अपने आपको, कि आप बहुत ज़्यादा open हो रहे हो, बहुत ज़्यादा खिल रहे हो, आप निखर के चीज़े आपकी बाहर आ रहे हैं, करना अपने आपको, हर चीज से यहाँ पर free करना, अपने आपको open करना, और निरत्य करना, खुल के एक केते ना, खुल के अपने आपको जीना, समझना, क्या हर चीज के कैसे जीता जाता है, हर चीज के उपर कैसे success ली जाती है, किसे विजय हमें प्राप्त कर सकते हैं ठीक है तो यह नवंबर मन्थ है ना आपके लिए बहुत कहीं ना कहीं पाइल नंबर आपके लिए कुछ खास होने वाला है यहां पर क्योंकि आप लिटरली एक एक अपने आपको जो एक लो एनरजी से आप बहुत जाधा हाई वाइब और प्लस आप भ्रह्मान्ट और यूनिवर्स के साथ बहुत जाधा ओपन होकर आप यहां पर कुछ काम करने की कोशिश कर रहे हो यहां पर एक जो उनके साथ कनेक्शन बनता हुआ मुझे बहुत जाधा आपका नजर आ रहा है ठीक है एक आपके अंदर बहुत आपकी एनर bucks नहीं है यहां पर नवर्वन यह पाइल नंबर नंबर बन आप नव वर्वन बन relevant का यह जो Felix आपको किंग ओवेंड्स फर्स्ट कार्ड आपका आया है किंग ओवेंड्स यह जो कि मैं यहाँ पर, आपको नवंबर मन्त है आप अपने केरियर पर बहुत जाधा फोकस लगा रहे हो एक, एक आपका फोकस आपकी अपनी चीजों पर है यहाँ ठीके आपका दिहान कई ओन नहीं है एक आप अपने केरियर में यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ केरियर से रिलेटेट आप अच्छिव करने वाले हो एक आपके अंदर बहुत ज़ादा पैशनेट एनरजी रहेगी बहुत ज़ादा उत्साहित आप रहने वाले हो आप अपनी चीज़ों को मतलब कैसे लेना है कैसे जीतना है वो एक ज़जबा रहेगा आपके अंदर एक जोश रहेगा यहाँ पर किसी किसी के लिए यहाँ पर यह कि किसी कि जॉब यहाँ पर बहुत बहुत टाइम से वेट कर रहे हो तो वो जॉब आपको यहाँ पर मिलने वाली है, कोई केरियर में बहुत ज़ादा आप टॉप पर एक पोजिशन पर बहुत बड़ी पोजिशन को आप अचीव कर रहे हों यहाँ पर, ठीके, एक, वो केते ना, कि जब हम किसी चीज की महनत करते हैं, किसी चीज के उपर महनत कर काफी लंबे टाइमस हम जब लगे रहते हैं, और जब वो हमें चीजे मिल जाती हैं, तो हमारे अंदर और क्रियोसिटी हमारी और बढ़ जाती हमारा जोश और बढ़ जाता है यहाँ पर, तो नवंबर मन्थ आपके लिए वो एक, जो एनरजी थी थी ना, इतनी होने वाली वो डबल होने वाली आपकी, क्योंकि आपने मुझे इसा लग रहा है न, एक चीज को अच्छिव किया है, तो वो और एक, एक और चीज आईए आपके अंदर, कि हाँ, मुझे अब इस चीज को भी लेना है, इसको कैसे, इसको कैसे ले सकते हैं, इसके लिए मुझे कितना हा सक्सेस की तरफ जाओगे यहां पर, बहुत ऐसी एनर्जिस रहेगी, कि बहुत माइंड से आप काम लेने वाले हो, और किते हैं, कि जब हम किसी बड़ी पोजिशन को अच्छिव कर लेते हैं, तो बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें हमारे इर्द गिर्द होने लगती हैं, कि जहां पर हम शयद उन सब चीजों को इग्णोर करना हमारे लिए सही भी होता है, तो नवंबर मन्थ में, आप आपके साथ इर्द गिर्दी चीज़ें शयद नेगिटिवीटी चीज़ें हो सकती हैं, तो आपको करना यह है कि उन सब नेगिटिवीटी को अपको, मतलब उन स सिर्फ आपको अपने केरियर पे फोकस बनाकर रखने की ज़रत है यहां पर ठीके जो चीजे आपको मिली हैं अभी तक जो पोजिशन आपने अचीव की है केरियर से देले हो या आपके अंदर बहुत साथ क्रेटिव आइडिय भी आ सकते हैं तो उसको आप उस चीज को समझ प सक्सेस के निकड़ जाते हुए मुझे देख रहे हो सौरी मैं देख रही हूँ आपको यहां पर ठीके एक एक confidence लेबल आपका बहुत ज़्यादा हाई है यहां पर ठीके एक चीजों को केसे लेना है केसे जानना है केसे समझना है वो एक आपके अंदर wisdom आ रहा है वो ग्यान आ रहा है कि हम और इन सब चीजों को लेके केसे आगे बढ़ सकते हैं ठीके तो यह चीजे आपको नवंबर म में काफी आप चीजों के प्रति आप और समझने की और उसके ओपर और लेना टाइम और लेना और समझना और उस चीज को आगे की तरफ यहां पर बढ़ाना ओके हैल्थ से रिलेटेट किसी-किसी की प्रॉब्लम है तो हैल्थ में भी मैं बहुत जादा इंप्रॉमेंट देख रही हूँ यहां पर क्योंकि आप है न हर चीज में एक जोश है आपके एक चीजों को एक जो लोग एनरजी में आप जा रहे थे न लोग एनरजी से आप निकल रहे हो यहां पर मैं आपके हैल्थ से भी देख रही हूँ बेटर देख रही हूँ आप केरियर वाइस भी यहाँ पर बेटर देख रही हूँ मैं आपको यहाँ पर आपका मतलब बहुत सारी चीज़े जो अभी तक रुकी हुई थी जिसके प्रति आप हार्डवर्क कर रहे थे तो वो चीज़े आपकी मौव हो रही है यहाँ पर नवंबर मन्त में ओके तो नवंबर मन्त में आप है ना अब आप रुकने वालों में से नहीं हो ठीके एक एक चीजों को आप बहुत बहतर तरीके से आप आगे की तरफ कर रे हो बढ़ रहे हू यहाँ पर और उस चीज में growth भी है आपके यहाँ पर ठीके जिस काम में भी आप heart डालोगे जिस काम को भी आप start करोगे उसमें growth है यहाँ पर आपकी चाह आपका अब वो relation हो चाह आपकी कोई creativity हो या कुछ आप start करना चाहते हो या किसी चीज की job के लिए apply कर रहे हो तो उस चीज में growth है यहाँ पर आपकी ठीके थी ओपांटिकर्स नवंबर मन्त में देखो आप है ना किसी चीज के ओपर यहाँ पर discussion करते हुए मुझे नजरा आ रहे हो काफी चीजों को आप मुझे इसा लग रहा है कि नवंबर मन्त में आपका है ना काफी एक एक चीजों को बहुत बहतर तरीके से आप समझ रहे हो यहाँ पर समझ के और फिर आगे की तरफ एक्शन ले रहे हो आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो ठीके त्री नवर आपको बहुत जादा मतलब चीजों को balance करना यहाँ पर सिखाएगा ठीके कि चीजों को किस तर बादवाजी में नहीं करने वाले हो एक पेशेंस रहेगा आपके अंदर एक चीजों को डिसकेशन आप करते हुए मुझे नजर आ रहे हो ठीके शायद कुछ चीजे आपकी तरफ आ रही है भी प्रॉपर्टी से रिलेटेड या फाइनेंशली रिलेटेड तो वह उन सब तरफ यहाँ पर बढ़ाना अब भी तक मुझे ऐसा लग रहा था कि आप अपने आपको लर्ण एक लर्णिंग स्टेज पर आप चल रहे थे discussion चल रहा था आपका किसी चीज के उपर लेकिनों केते हैं अंजाम देना उसको परिणाम उसका फिर देखना यहाँ पर तो नवंबर मन्त आपका एक वो केते हैं पेशेंस और एक समय का सही समय का आना तो ये November month आपने अभी तक जितना किया, जितना सुना, जितनी guidelines ली, जितने message लेने थे, वो उन सब का समय है यहाँ पर आपके लिए, ठीके, एक चीजों को किस तरीके से manage किया जाता है, वो बहुत बहतर तरीके से आपने जाना है, समझाएं यहाँ पर, ठीके, तो November month यहाँ जो मैं यहाँ से message भी दे चुकी हूँ, आपको यहाँ पर, किसी की health में कुछ जादा problems मुझे नजर आ रही है, तो उसकी health में भी यहाँ पर काफी recovering यहाँ पर मैं देख रही हूँ, ठीके, काफी चीजों को आप खुद भी handle करने की कोशिश कर रहे हो, यहाँ पर, कि मुझ भी चीज़े आपकी तरफ अभी तक आ रही थी, वो उसे सीखी रहे थे आप, ओके, तो नवंबर मन्थ आपके लिए काफी एक ऐसी situation बनेगी आपके लिए, जहाँ पर आप खुद अपने उपर काम करते हूँ नजर आओगे, खुद डिपेंड हो रहे हो, अपनी situation को बहुत जादा मुझे नजर आ रहा है आपका, तो हेल्थ पर थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जर्रत है, ओके, तर्टावर, देखो, यहाँ पर जो यह जो पास्ट का कार्ड निकल गया है, यहाँ पर आपके लिए, कि पास्ट में अभी तक आपने जिन चीजों को खोया है, जो मैं यहाँ पर भी बता रही हूं आपके लिए, कोई बहुत मेजर चीजों से आप गुजरे हो, मेजर चीजे यहाँ पर देखो, मुझे आपकी हैल्थ नजर आ रही है, कुछ फाइनेशली और केरियर, यह तीनों चीजे मुझे आपकी लाइफ की मेजर नजर आ रही हो, फिर से एक ज़जबा आ रहा है आपके अंदर, एक जोश आ रहा है आपके अंदर, कि चीजों को फिर से एक बनाना है, फिर से खड़ा करना है, फिर से मुझे काम करना है, फिर से अपनी लाइफ को एक नई जर्नी की तरफ यहाँ पर लेके जाना है, ठीके, क्योंकि भी तक मुझे एसा लग रहा है इसा लग रहा है यहां पर कि आपके पास एक टाइम पर सब कुछ देखा है आपने बहुत ज़ादा बड़े लेबल पर नहीं देखा है लेकिन अहां सब कुछ देखा है यहां पर लेकिन जब केते हैं कि सब कुछ होते हुए हमारे हाथ से दीरे-दीरे चीजे फिसल ने लगती हैं केते हैं कि समय किसी का खहकर नहीं आता है बता कर नहीं आता है तो वो जो समय था आपका बहुत एक टाइम पर आपने समय पर तूटे हो बिखरे हो और बहुत learning आपने मतलब किया है तो नवंबर मन्त है आपका एक फिर से आप अपनी life को enjoy कर रहे हो और जो अच्छी आप करना चाहते हो वो उस पर आपका एक निगाह गड़ी हुई है एक focus सिर्फ आपका अपने उपर यहाँ पर लगा हुआ है कि मुझे अपनी जिंदिगी को आगे की तरफ लेके जाना है मुझे और अपनी life को कैसे में better बना सकता हूँ कैसे में अपने आपको proof कर सकता हूँ यहाँ पर यह tower का card यानि कि यह बिखर चुका है यह हो चुका है सब कुछ हो चुका है आपकी life में अब क्या है ना अब फिर से आप अपनी इस tower को फिर से खड़ा करोगे आप यहाँ पर ठीके तो यहाँ पर November मन्थ आपकी लिए एक आपका खुद का आप प्रूफ कर रहे हो यहाँ पर वह किसली है क्योंकि आप फुल एनरजी में आने वाले हो आपकी creativity यहाँ पर निकर के बाहर आने रहे है आपको कोई चीजे अच्छी हो सकती है को जौब आप जल्दी यहाँ पर मिल सकती है आपको यहाँ पर क्योंकि के आपके अंदर एक एक आपकी जो हुनर है ना आपका वो चीजे आप बहार लेकर आ रहे हो अपनी ठीके तो यहाँ पर आपकी बहुत जादा grounded आप रहने वाले हो grounded रहना भी है आपको यहाँ पर तभी आपकी health में भी थोड़े improvement आपको नजर आएंगे यहाँ पर ठीके मैं यहाँ पर वुश्र से देखती हूं आपके लिए न एक message मुझे यहाँ पर यह भी मिल रहा है कि November मन्त में आप जिस पोजिशन पर भी आप जाओगे जिस चीज को भी achieve कर रहे हो वहाँ पर आप इना मतलब आप अपने तरीके से अपने नजरिये से अपने सौभाव से अपने mind से आप लोगों की भी बहुत help करते मुझे नजर आ रहे हो लोगों को अच्छी से अच्छी advice आप दे रहे हो क्योंकि आप मुझे इसा लग रहा है ना कि आपने ना जिन्दिकी से बहुत को सीख लिया है बहुत learn किया है तो वह कहते हैं ना कि जब हम बहुत अपनी महनत से अपनी बुद्धी से अपने ग्यान से किसी को advice भी लेने आ सकता है कुछ पूछने भी आ सकता है और आप उनको बहुत अच्छी अच्छी guidelines देते हुए भी मुझे नजर आ रहे हो okay okay the outsider okay no nothings wow कि यहाँ पर देखो मैं बोल रही हूँ ना आपको कि नवंबर मन्त आपके लिए बहुत खास होने वाला है पाइल नंबर वन वह क्यों क्योंकि केते हैं कि जब हम किसी position पर बेट जाते हैं किसी बहुत बड़ी चीज को जब हम अच्छीव कर लेते हैं ओके वो हमारी creativity के थो हमारी knowledge के थो और यह जब तक की बंद थी आपकी के जब तक आपने खुद को बांद कर रखा था यहाँ पर आप इस cards को देख रहे हों यह बच्चा है इसको यहाँ पर बंद किया गया ना ही यह अपने आपको प्रूफ कर सकता है ना ही enjoy कर सकता है ना बाहर की दुनिया को यह देख ही नहीं सकता है ठीके लेकिन ये जो लोग लगा हुआ है ना आप खुद अप इस लोग को खोल कर आप बाहर की तरफ यहां पर जा रहे हो नवंबर मन्त में आप है ना किते ना कि आप अपनी जिंदीगी को यहां पर खुल के जी होगे इंजोई करोगे celebration देख रहे हुएं यहां पर और जब हम किसी चीज़ को हमारी success को हम celebrate करते हैं enjoy करते हैं तो वहां पर क्या होता है? वह मनजरी कुछ और ही होता है नवंबर मंत में अभी तक आप जो भी लरंड कर रहे थे, जो कुछ सीख रहे थे, पास्ट का, तो यहाँ पर यह जो यह नवंबर मंत है आपका मैं बता नहीं सकती, यह कार्ड पता है क्या है, टोटल सब कुछ आपके हाथ में हैं, जो आप करना चाहोगे नवंबर मंत में, वही चीज़े आपके साथ में होएंगी सिर्फ आपका जो आप जो मेनिफेस्ट करोगे जो भी विश मांगोगे यहां पर आपके एनर्जी बहुत पॉजिटीव होने वाले हैं क्योंकि यहां पर इस कार्ड से भी मैंने आपको बताया था आप बहुत जादा यूनियर से करने जहां एनर्जी लगाओगे उसमें आपको सक्सेस मिलेगी उसमें आपको सफलता यहां पर मिलेगी ठीके मुझे यसा लग रहा है आप अपनी अपनी एनर्जी को एक ऐसी दिशा में लेके लगाने वाले हो जहां पर आप बहुत खूप्सूरती से आपने आपको परूफ कर यहां पर इसमें आप जितनी महनत करोगे जितना आप अपने दिमाग के गोड़े दोड़ाओगे उतनी ही उतना ही उसका फुरुट यहां पर आपको दिया जाएगा कुछ भी कर सकते हैं आप जो कुछ लिखोगे जो करमा करोगे उसका फुरुट यहां पर आपको दिया अब भी तक यह इस जखरं में थे इस उसमें बंदे हुई थे ठीके तो वो कहते हैं कि यूनियर्स का जो खेल होता है उसका जो तरीका होता ही कोई इंसान की menor im फसा हुआ है उसके blockage हैं, तो उस सोल को केसे अलग किया जाए, उसके blockage को केसे हटाया जाए, तो यूनियर्स ने ये कहते हैं, आपकी जंजी ने जब तोड़ी है, जब आपकी blockage तोड़े हैं, तो obviously वहाँ पर आपका बहुत कुछ तूटा है, बहुत कुछ पिखरा है, जो आपको लगा ह यहाँ पर कि मेरी life में, यह सब क्या हुआ अचानक से, तो वह blockage हटाए हैं आपकी, जिसकी वज़े से आपकी हर्च चीज पर आपका effect पढ़ा है, आपकी relation पे भी, आपकी financially भी, और आपकी health भी, जब blockage हटते हैं न डियर्स तो वह ऐसे smoothly हैं, ऐसे easily नहीं हटते हैं, सब भूकम पाता है, अब भूकम के effect में सब कुछ आता है, कितना सब की प्रतिकितनी हानी हो जाती है, कितना loss होता है, हर तरफ से loss होता है वहाँ पर, तो वही जब हमारे blockage हटाए जाते हैं, तो नवंबर मन्त में आप देखोगे, कि आप बिल्कुल आपके blockage हटाए गए हैं, एक चीजों से आपको मुक्त किया है, एक negativity से आपको मुक्त किया गया है, ठीके एक चीजों को फिर से सुधारने का एक मोका आपको दिया जा रहा है, यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं energy deck से देखती हूँ आपके लिए, fully आप मतलब enjoy कर रहे हो, free हो रहे हो, आप अपनी journey को ले पर इस time पर, तो कुछ start कर रहे हो, और आप अपनी चीजों के उपर focus करते हूँ, मुझे नजर आ रहे हो, ठीके, यहाँ पर November मन्त में आप किसी को कुछ, एक सीखाना भी, दूसरों को learn कराना, जो आपने learn किया, उसे दूसरों तक पहुचाना, ठीके, वो बताना कि किस तर पाइल वन, इलेवन, इलेवन, यहनी कि यह fruits, ओके, यह जो कहते हैं, नवंबर मन्त में आपको, आपको यह महसूस होगा कि अभी तक मैं कहां गूम रहा था, लाइफ क्या होती, कैसे enjoy किया जाता है, कैसे celebration किया जाता है, actual में life को किस तरीके से, किस नजरिये से देखते हैं हम, तब हमें खुशी मिलती है, तो वो एक सोच, एक जो आपका नजरिया है ना, totally change होने वाला है यहाँ पर, क्योंकि आपकी जर्णी में एक, जो कहते हैं ना, चमचमाती सुभे, एक positivity को आप फ्ली करोगे यहाँ पर, new beginning के यहाँ पर, नवंबर मन्त में आप, आपका टाइम है कि जो कुछ भी करोगे, उसका फ्रुट यहाँ पर आपको दिया जाएगा, उसको सक्सिस के रूप में दिया जाएगा आपको, ठीके, यह एक केते ना, कि एक टाइम होता है, हाँ, रिलाक्स करने का, पीस में रहने क शांती में रहने का, और जो हम कर्मा करते हैं, उस एक समय होता है कि हमें कर्मों का फल मिलता है, तो वो फल यहाँ पर आपको मिल रहा है, और उस जीच के साथ आप सेलिब्रेट कर रहे हो, इंजॉय कर रहे हो, ठीके, तो यहाँ पर नवंबर मन्त आप बिलकुल फोकस बना कर रखने वाले हो, अपनी चीजों के उपर, बेटने वालों में से नहीं हो, आप यहाँ पर, ओके, इस कार्ट को तो मुझे लेना पड़ेगा, वाउ, पाइल नमबर वन, ब्लॉसिंग अबंडन्स, यहाँ पर यह दोनों कार्ट साथ देख रहे हो, पाइल वन, माई मतलब, इतनी ब्लैसिंग मिल रही हैं, नमबर मन्त में, कि आपके लिए, मतलब, एक बहुत अपोचनिटीज आपकी तरफ आ रही हैं, नमबर मन्त, आपके लिए केते न, इसमें भर-भर के आपको आशिरवात दिया जा रहा है, भर-भर के आपकी तरफ अपोचनिटीज आ यहां पर दिया जाएगा, और करma आपको क्या मिलने वाला है, एक 90 मिलेसिंग आपको यहां पर मिलने, आशिरवाद आपको दिया जा रहा है, एक यहे रस्ते आपके लिए open किये जारहे हैं, एक abundance事 एक succes है यहां पर आपके लिए नमबर मन्त में, जोगि बहुत-बहुत इस यहां पर त्री नंबर है आपके लिए यह थी और यह थी यह तो बाद में निकला है ना इसको तो मैंने पहले बता दिये ते कि अगर नंबर थी या डबल ट्रिपल नाई यह पता नहीं पेशली तीन चार वीडियो से मैं बोलती आ रहे हैं यह बहुत जादा मुझे इंट लखी हो सकता है यहां पर जब भी कुछ थ्री डिजिट में आए आपके सामने तो उसके उपर थोड़ा सा दियान देने की ज़रत है आपको ठीके यह एक आपकी लिए है ना नवंबर मन्त आपका अपना है यहां पर जितनी महनत करोगे जितना फोकस करोगे जितना जोश मे रहोगे उत्ती सक्सेज आपको यहां पर दी जाएगी क्योंकि यहां पर आपको यहां पर नवंबर मन्त आपके लिए ब्लैसिंग्स यहां पर बहुत आ रही है आपकी तरफ ठीके एक रिलाक्स रहोगे आप अपनी तरफ ओके यह कार्ड पहले भी निकला था लेकिन मैंने लिया नहीं था ओके दटावर दटावर ऑके यह टू ताइम आ चुकए ब्लाउंसिंग अबंडर्स अमतलब दोनों कार्ड यहोचुका है यह पास्ट में जो सब कुछ यहां पर होचुका है अब यह टाइम है कि उसका एक के जब हम जो तूड जाता है पिखर जाता है हम उ एक success हमें मिलती है, कुछ achieve हम कर लेते हैं यहाँ पर, तो हमें क्या होता है, हमें खुशी होती है, हमें blessed किया जाता है, कर्मों का fruit हमें यहाँ पर मिलता है, तो वही है, नवंबर मन्त में आप देखोगे, कि फिर से आप अपने आपको, उन सब चीजों से निकाल रहे हो, जो past में आपको गेरे रखी थी, चीजे और चीजों को उपतलाबाब बहतर तरीके से, आप समझ रहे हो यहाँ पर, ठीके, सेवन चक्रा आर्केंजल यूरियल, यस, यहाँ पर देखो मैं आपको बता दूँ, कि पाइल नमबर वन, नवंबर मन्थ में आप है न, किसी सक्सेस को तो यार अचीव कर रहे हो आप, आपके केरियर में बहुत, आप केरियर में कुछ चीजों को अचीव कर रहे हैं, बहुत बड़ी चीजों को आप केरियर में, आप सोच चिचार कर रहे थे या discussion कर रहे थे अभी तक action ने ले पा रहे थे अब वो यहाँ पर करने वाले और plus उसमें आपको success भी मिल रही है ओके यहाँ पर आपको मतलब एक blast किया जा रहा है कि आपको सिर्फ अपने उपर विश्वास रखना है अपने उपर faith रखना है यहाँ पर जो चीजे आपकी है वो आपकी तरफ आएंगी आएंगी यहाँ पर आपको victory मिल रही है सफलता मिल रही है नवंबर मन्त में आप एक किसी चीज के उपर किसी काम को तो बहुत आपने इमानदारी से निभाए बहुत passionate आपकी energy रही है और बहुत सुन्दरता से आपने अपने फर्ज को यहाँ पर अधा किया है ठीके जिसकी वज़े से आपको archangel Uriel आपका seven chakra भी open कर रहे हैं किसी किसी का यहाँ हमारा स सबसे उपर का होता है ठीके यह अगर आप amethyst crystal आप अपने पास रखते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी कि वह आपका protection का यहाँ पर काम करेगा ओके तो नवंबर मन्त आप अपने आपको काफी यह देखोगे कि आप कितना उपर तक जा रहे हो ठीके एक success को आप देखोगे enjoy करोगे आप अपनी success को enjoy करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो fully मतलब एक fully mood में बेठे हुए हो आप कोई tension नहीं है कोई मतलब किसी तरह का कोई दवाब नहीं है किसी तरह का कोई pressure नहीं है आप अपनी मर्जी से अपने हिसाब से आप अपनी चीजों को handle कर रहे हो यहाँ पर इंपास या मैं त्री कार्ट निकाल लेती हुए उसके बार में बताऊंगी बैलेंस और फेस्ट देखो यह अभी तक जो भी blockage थी ना जो भी recovery थी तो नवंबर मंत में उस चीज को balance किया जा रहा है और आपको इस इस energy से यह जो power की दो cards आये हैं यह वही है इंपास का blockage थे यह आपकी इन blockage को हटाया है और आप फिर से अपने आपको ready कर रहे हो balance कर रहे हैं आपको और आपको आगे की तरफ growth की तरफ यहां पर लेके जा रहे हैं क्योंकि आप अपना कुछ नया create कर रहे हो आप अपने एक जोश में आके एक अपनी creativity को और एक मोका दे रहे हो हिम्मत कर रहे हो आगे बढ़ने का एक जज़बा दिखा रहे हो आप यहां भार ओके तो यह थी आपकी नवंबर मन्त की रीडिंग हैल्थ वाइस मुझे बहुत अच्छा लग रहा है सब कुछ यहां पर बहुत बतलब बैटर निकला है आपके लिए तो इस रीडिंग को मैं यह पर क्लोज करती हूं आई होप आपसे रेजोनेट हो अगर होती है तो प्ल पाइल नंबर टू वी रीडियो को प्लीज लाइक में सिस्क्राइब जरू करना और जिसे भी परसनल रीडिंग चाहिए मैंने अपना वाट्स अप नंबर भी डिस्किप्शन बॉक्स से मेंशन कर रखा वहां से आप देख सकते हो ठीके तो पाइल नंबर टू नवंबर मन आपकी एलर जिस केसी रहने वाली है नवंबर मन्थ में आप देखो मैं पहले तो आपको पाइल नंबर टू आपको ये बता दो कि आप है न आपकी किसी नई जर्णी पर आप जा रहे हो एक नए रस्ते की तरफ जा रहे हो आप एक नई जर्णी आपकी शुरू हुई है यहाँ पर ठीके लेकिन आपको ऐसा लग रहा है कि पता नहीं ये ये किस तरीके से complete होईगी क्या मैं इस जर्णी को ये शुरू किया है तो मैंने क्या इसको मैं खतम कर पाऊंगा के नहीं कर पाऊंगा क्योंकि ये सिर्फ आपके thoughts है आपकी विचार है ये ये आपका mind बोल रहा है ओके लेकिन आपको पता है कि बेशक इसमें time लगेगा बेशक मैं इसको complete जरूर करूँगा यहां पर जो किते ना एक लंबे रस्ते पर चल देना एक नई जर्णी पर चल देना यहां पर ठीके एक बहुत चीजे है अभी धुंदली है कुछ पता नहीं है आपको clarity नहीं है आपके अंदर यहां पर लेकिन हां आपको एक एको किते ना एक चीज के उपर आपने focus लगा रहा है तो किसी को अपना M बना रखाय एक एम है आपका यहां पर त्लेके तो जब क्यते हैं कि जब हम अपना M बना लेते हैं और उसके उपर जब हम hard work करते हैं चाह फिर हम उस समय को नहीं देखते हैं चाह कितना भी उसमें हमें आपने आपको तराशना पड़े या हमें प्रूफ करना पड़े यहाँ पर हम करते हूं उस चीज को तो यहाँ पर कुछ लंबा आप यहाँ पर शुरू करने वाले हो और चीजे आपकी मुझे ऐसा लग रहा है नवंबर मन्त आप मतलब हारने वालों में आप यहाँ पर आप करोगे बहुत बہतर तरीके से आप करोगे और आपको सक्सिस भी मिलेगी क्योंकि वो एक रोशनी एक प्रकाश आपको दूर से ही नज़र आ रहा है आपको आपकी सक्सिस नज़र आरी है कि बेशक मुझे इसमें टाइम लगेगा, बेशक अरचने आएंगी, चा कुछ भी हो, लेकिन मुझे, मुझे पता है कि मुझे सक्सेस यहाँ पर मिले ही, उरो आपको नजर आ रही है, ठीके, बस एक को केते हैं न, एक उमीद, हाँ, ठीके, उमीद है आपके अंदर, एक जस् है, बस उसी के आधर पर आप अपनी जर्नी को शुरू करोगे, यहाँ पर, ठीके, एक मुझे ऐसा लग रहा है किसी-किसी की यहाँ पर आध्यात्मिक यात्रा शुरू हुए है, एक इस्प्रेचलेटी की तरफ यहाँ पर चा रहा है, भगवान की जिसे केते न, भगवान क जिसे आपको खुद के अपने उपर विश्वास है, तो देखो, इजीली कोई भी चीज हमें नहीं मिलती है, उसमें हमें टाइम लगता है, पेशेंस रखना पड़ता है, विश्वास हमें रखना पड़ता है, तो नवंबर मंत में कुछ नया स्टार्ट यहाँ पर कर रहे ह हो, और टाइम देना भी है आपको यहाँ पर, ठीक है, लेकिन वो प्रकाश आपको नजर आ रहा है, वो इश्वारी शक्ति आपको नजर आ रही है, वो पता है आपको, कि वो यहाँ पर ही मिलेगी, मुझे इस रस्ते से मिलेगी, इस जरिये से मिजे मिलेगी, तो कुछ इस मैं इसी कार्ट्स को क्लियर करती हूँ पेले नाइट ओप पैंटिकल्स यास देखो पाइल नमबर टू ये जो नवंबर मन्त रहेगा ना आप मतलब आपको ऐसा लगेगा कि सब कुछ तो है मेरे पास किस चीज की मेरे पास कमी है यहाँ पर लेकिन वो फिर भी आगे नहीं बढ़ पाना एक आगे शायद आप मूव नहीं कर पा रहे हो या चीजों को बहुत बहुत बहतर तरीके सा आप देख नहीं पा रहे हो सब कुछ होते हुए भी शायद आप सोच इचार में डूबे हुए हो मुझे इसा लग रहा है यहाँ पर बहुत यहाँ पर एक कहते हैं ना कि चीजों को जब हम ज़्यादा समय दे देते हैं उसके उपर ज़्यादा सोच इचार कर लेते हैं या चीजों को हम संभाल के रखना चाहते हैं जिसके प्रतियों बहुत ज़ादा पजेसिव हो जाते हैं यहां पर ठीके तो वह एक जो आपकी यह ते नहीं कि हाँ आपकी सोच आपकी विचार यह कहीं ना कहीं आपको शायद आगे बढ़ने से रोक रहे हैं ठीके जो यह यह मैं यहां पर किसी की उस टाइप की नहीं हमें अपनी इनर्जी लगाती है तो फिर क्या होता है मैं आप के नहीं हैं मुझे से लग रहे है कि बहुत चीजों को है न, एक किते हैं, कि हाँ, decision ले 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 न, कि नहीं, अब तो मुझे करना है, अब तो मुझे बढ़ना है, तो नवंबर मान्त मुझे इसा लग रहा है न, कि fully ready हो, फुली ready होते हुए, बस आप आगे की तरफ यहां पर बढ़ रहे हो, action लेते हुए, मुझे नजर आ रहे हो, एक block के से आप निकल रहे हो, एक चीजों को move कर रहे हो आप, एक कितेना moment आ रहा है आपकी life में, नवंबर मान्त में, एक रुकी ही चीजों को आप फिर से आगे मतलब वो केते हैं कि जब तक हम अपनी भावनों को व्यक्त नहीं करेंगे, आपकी क्या desire है, आपकी क्या इच्छा है, कहां अपनी चीज को आप लगाना चाहते हो, financially या health wise, ठीके, मुझे ऐसा लग रहा है, आप financially या health wise, बहुत सोच, इचार, उन सब चीजों के सोच, सोच और एक भाय, उस चीज से आप निकल रहे हो यहां पर, आपको पता है, कि हां, मुझे अगर मैं action लूँगा, या कुछ लूँगा, तो मुझे पता नहीं है, कि मेरे रस्ते इस आने वाले टाइम में मेरे साथ क्या होगा, लेकिन फिर भी आपका एक खिते ना, कि आपको शा यहां जाद आप किसी के ओपर टाइम नहीं लगाने वाले हुआगा, ठीके, बहुत खुपसूर्टी से, समझदारी से, अपने, अपने कोई भी decision लेते हो, मुझे नजर आ रहे हो, एक नवंबर मन्त में, आपको opportunities भी आपकी तरफ आ रही हैं यहां पर, ठीके, यह opportunities आपकी मतलब एक को कहते हैं ना, opportunities में यहां पर अभी तक आ रहे हैं थी आपकी तरफ, लेकिन आप शायद उनको लेके बेठे हुए रहेते थे, उनकी तरफ एक्षन नहीं लेते थे, जाता सोच सोच के वो चीज़ें वहीं की वहीं रुख जाते थे, लेकिन यहां पर यह नवंब इस एनरजी से निकलना है, यह जो मैं पोल रही हो ना, आपके लिए, 10 of pentacles, नवंबर मन्थ, आप बिल्कूल बेफिक्रे आप रहने वाले हो, किसी तरह की को टेंशन नहीं है, कोई overthinking नहीं है, health-wise आप बहुत बेटर फिल करने वाले हो, financially अभी तक कुछ ब्लोकेज या कु हो जाना, क्योंकि आपको मुझे इसा लग रहा है, कि आपके सामने कुछ भी situation बनेगी, तो आप शायद वो कहते हैं, कि जब हमारे अंदर एक आशा की किरण, एक उम्मीद की किरण हमें दिखाई दे जाती है, तो हम उस रस्ते पर भी चलते हैं, चाब वो रस्ता हमारे लि बेशक मुझे यहां परिशानी होईगी, लेकिन जाओंगा इसी रस्ते की, यही सही रस्ता है मेरा, तो वो जो केते हैं, एक्शन ले लेते हैं, तो वहाँ पर हम फिर क्या होता है, वहाँ पर यह सब चीजे, यह नवंबर मन्त में आपकी हैल्थ बहुत बेटर मुझे नज तो नवंबर मन्त में आप काफी चीजों को बहुत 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 तरीके से शोट आउट करते हुए मुझे नजर आ रहे हो, आपके घर में बहुत पॉजिटिविटी यहां पर रहने वाली है, एक डिसकेशन आप अपनी चीजों के उपर कर रहे हो, विचार कर रहे सेलिब्रेट कर रहे हो यहां पर आपके घर में है ना बहुत अबर्नस देख रहे हो मैं, जो भी ब्लोकेश थे ना वो सब रिमोव किये जा रहे हैं यहां पर आपको घर को लेकर एक घर शायद आपका हाउस अपना खुद का, वो उसमें आप शायद बहुत कुछ करना चाह आते हो, जिसके अंदर सब कुछ हो यहां पर, छोटी-छोटी बच्चे हो, पैठ हो, बड़े बुजुर्क हो, उनका आशिरवाद हो साथ में, तो सब कुछ यहां पर आपके लिए होने वाला है, यहां पर नवंबर मन्त में तोटली आपके घर में कोई नया महमान भी आ सक नवंबर मन्त मतलब वो केरी हो, में टोटल आप एक्शन ले रहे हो, बस, मूव कर रहे हो, अपनी सीचेसन से मूव कर रहे हो यहां पर, आपके घर में पॉजिटिटिटी अबंडन से, खुशियां है, प्यार है, और आप कुछ कुछ अपना इंटरफेर करते हैं उन सब चीजों में, एट्जस करना सीख जाते हैं हम यहां पर, पीस में रहना सीख जाते हैं, आते हैं यहां पर तो यह केते हैं ना time automatic हमारे according यहां पर काम करने लगता है ठीक है तो यह वही है आप मतलब अपने अपने आपके घर में जो भी positivity है जो भी प्यार है जो भी success है जो भी abundance है आप खुले दिल से आप उसका welcome कर रहे हो enjoy करते हो मिझे नजर आ रहे हो एक satisfaction मुझे आपके अंदर बहुत जादा नजर आ रहा है यहां पर emotionally केते हैं यह नवंबर मनत यह निकि बहुत सारी आपकी दिल्ली तमनाओं को पूरा होता हुआ मैं देख रही हूँ यहां पर एक आपके मन में जो जो भी इच्छा है है चुटी चुटी इच्छा है है वो complete हो रही है यहां पर ठीक है एक एक केते हैं ना कि हाँ नो के नो कब भरे हुए आपके पता नहीं कितनी विश्य विश्य यहां पर किसी किसी की complete होने वाली है ठीक है अम यहां पर वोश्यों से देखती हूं नवंबर मनत आपके लिए किसा रहने वाला है यहां पर देखो है ना नवंबर मनत में आप बहुत जादा आप अपनों के साथ enjoy कर रहे हो बहुत happy हो रहे हो खुश हो रहे हो यहां पर ठीक है एक आपके आज जब केते हैं ना कि जब हमारा दिल जूमता है एक मन जूमता है तो फिर वहाँ पर हमें किसी चीज का होश नहीं रहता है हम अंदर से खुश रहते हैं जब ठीक है तो वहाँ पर वही सारी चीज़े हैं कि आप नवंबर मनत में आप बहुत दिल से खुश हो रहे हो यहांपर ठीक है एक celebration देख रही है नवंबर मनत में आपकी family में बहुत किसी चीज को जैसे वो केते है ना सेलिब्रेट किया जाता है फेस्टिबल पर जैसे जिस तरीके से हम रेडी होते हैं खुष होते हैं तो यह नवबर मन्त में भी आप digital काफी हैपी हो रहे हो खुश होह हो से कि पार्टी वगेरा भी हो सकती है नवंबर मन्त में आपके घर में ठीक है आइसोलेशन है ओके नवंबर मन्त में देखो मुझे किसी के लिए मेसेज निकल रहा है कि आपके घर में जो भी कोई बड़े बुजूर्ग है तो थोड़ा सा उनके उपर आपको द्यान देने की जरु छुदाँ पर फोकस करने की जर। या अबढ़ी तक आपकी फैमिली में किसी किसी के लिए मेंसेज है। आप अपनी फैमिली में किसी को मिस कर रहे थे किसी को याद कर रहे थे कोई ऐसा रिष्टा हो जहाँ पर mixing हो ता है हमें शायद हम उससे दूर रहते हैं तो वो भी अब यहाँ पर complete हो रहा है आपके लिए ठीक है किसी किसी का यहाँ पर बहुत दिली तमन्ना में देख रही हो कि दिली तमन्ना किसी की पूरी हो रही है आप खुद अपनी बेडियों को तोड़ कर बाहर निकल रहे हो अब भी तक शायद दूर से ही देखते थे दूर से ही अपनी चीजों को निहारना और वेट करना कि हाँ यह मेरी लाइफ में कवाएंगी मैं इन सब चीजों को कभी इंजॉय करूंगा तो नवंबर मन्त वो टा आप अपनी इमोशनली रिलेशन वाइज या बहुत आपका दिल से जो भी आपकी इच्छा थी वो एक पूरी होते हुए मैं देख रही हुए यहाँ पर आपकी फैमेली में बहुत जादा प्यार एसेलिब्रेशन है चीजे हुई रुकी हुई चीजे फिर से मूव कर रही ह है यहाँ पर ठीक है मैं एनरजी टेक से देखती हुँ नवंबर मंत अपकली की सरेने वाला है ओके में होल्डिंग हार्ट देखो यहाँ पर देखो आपना फाइनेशली भी बहुत जादा स्ट्रॉंग हो रहे हुँ आप जो भी ब्लोकिस थे एक्षन नहीं ले पा रहे थे एक एक डार एक भाय उसकी एनरजी से आप बाहर निकर रहे हुई क्योंकि आपकी हेल्थ में बहुत जादा इंप्रूमेंट है यहाँ पर देख रहे हुँ एक्षन आप रहे हो यहाँ पर जिसकी वज़े से आपका है ना जब हम कहते हैं हमारी दिली तमन्ना पूरी होती तो हम बहुत जादा हैपी होते हैं बहुत जादा खुश होते हैं यहाँ पर तो आपको शायद नवंबर मन्त में आपको शायद बहुत जादा कोई याद भी कर सकता है बहुत जादा मिस कर है शायद आपसे कोई मिलना चाहता है या कोई आपकी लाइफ में आना चाहता है ठीक है ये इस काड़ से मुझे यही मेसेज मिल रहा है तो नवंबर मन्त में आपको किसी-किसी का लाइफ पार्टनर भी उनके पास आ सकता है यहां पर ठीक है ब्रोकन हाट मैं रिलेशन का बह बहुत दिल से खुश होने वाले हो किसी चीज जो रिलेशन में कमी थी वो पूरी होते हुए मुझे नजर आ रही है आपकी दसन नवंबर मन्त में आप लिटरली में बोलू ना कि आप एक बहुत पॉजिटिव आप रहने वाले हो बहुत एक जो केते हैं ना कि हां फिर से अपने आपको रेडी कर रहे हो फिर से अपने आपको इंजोई अपनी लाइफ को कर रहे हो और कैसे खुश रहा जाता है कैसे चीजों को इंजोई करते हैं किसे टाइम स्पैंड करते हैं कितनी जब हम इस एनर्जिस में रहते हैं तब हम यकीन मानो हम पॉजिटिविटी को भी अट्रेक्ट करते हैं तो नमबर मंत में बहुत जादा आप positivity की तरफ दा रहे हो sun की तरफ जा रहे हो और बहुत negative चीजों को release कर रहे हो negativity को release करते हुए positivity को आप अपनी तरफ attract यहां पर कर रहे हो बहुत positivity रहेगी आपके अंदर sun की energies रहेगी आपके अंदर और new new चीजे नमबर वन का card है यह नमबर मंत आपको बहुत एक new energies में लेके जाएगा आपको okay goddess of the moon yes यह जो मैंने बताया ना बहुत साथ है इस पर चल यह निकि आप है नमबर मंत में आप है न अपनी चीजों को कैसे handle करते हैं हम अपनी जो हमारी एको दिली तमन्ना जो होती है हमारी जो इच्छाए होती है उसको कैसे mode ना है कैसे रस्ते निकालना है कैसे handle करना है वो आपके अंदर यहाँ पर आता जा रहा है moon यहनि कि मन का का रखे वो कैते ना कि जब हम अंदर से हम खुश होंगे हम हैपि होंगे हमारे परिवार में खुशिया होंगी तब हमें सबदूर वो चीजे नजर आती सबी के अंदर नजर आती है और तब हम positivity को attract करते हैं आपकी तरफ ठीके ये जो November मैंत में मुझे इसा लग रहा है कि आपका heart दिल से आप बहुत खुश होने वाले हो कोई आपकी wish यहाँ पर complete हो रही है क्योंकि आपका heart चक्रा अभी तक मुझे इसा लग रहा है बहुत किसी wish को दिल से आप चाहा रहते तो वो वो wish आपकी complete हो रही है यहाँ पर और सीज में आपको success भी मिल रही है moon की energy free निकली है यहाँ पर moon intuition यहाँ पर november मन्त में आप अपनी intuition के साथ अपने साथ यहाँ पर enjoy कर रहे हो आप अपनी चीजों को celebrate कर रहे हो उनके साथ time spend कर रहे हो ठीके यह sun का काड़ है यह moon है मतलब एक आपकी sun and moon आपकी दोनो energies ठीके आपकी masculine energy और feminine energy आपकी जो कहते है शिव शक्ति वो आपकी बहुत balance होने वाली है यहाँ पर ठीके success and suffer time यह आप यह नवंबर मन्त आप बहुत जादा अपनी चीजों को अपने तरीके से यहाँ पर आप attract कर रहे हो ओके मैं यहाँ पर चक्रा से देखती हूँ आपके लिए two cards से लूँगे ओके lessons and destiny यह यहाँ पर देखो नवंबर मन्त में जो भी आप जिस चीज के लिए परिशान थे दुखी थे निराश थे वो सब आपकी destiny में लिखा हुआ है वो सब आपको मिलके रहेगा ठीके जो भी दुख पेन दर्द थे वो यह आप सोचते हो जब हम sun की energies में रहते positivity हम हैं अंधर रहते तो negativity का माँ पर कोई काम ही नहीं है ठीके हम अपनी हर situation को balance कर सकते हैं ठीके तो यह थी आपकी reading I hope आपसे resonate हो अगर होती है तो please like, comment, subscribe, thank you, thank you so much and bye, bye too